Hello friends, welcome to our own channel Dailystock. तो आज हम आपको वीज़ा स्टील पे शेयर एनालिसिस बताने वाले हैं और साथ ही में आपको ये भी बताएंगे कि आपको इस शेयर में निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही में हिट द बेल आइकन। सबसे पहले हम आपको कंपनी के बारे में बताएंगे कि कंपनी काम क्या करती है, उसके कॉम्पिटिटर्स कौन-कौन है, शेयर प्राइस चार्ट बताएंगे, प्रमोटर होल्डिंग बताएंगे, शेयर होल्डिंग पैटर्न बताएंगे एंड क्वार्टरली रिजल्ट का एनालिसिस करेंगे, लाइक क्वार्टरली वाइज कंपनी कैसा कर रही है और पहले के ईयर्स में भी कंपनी ने कैसा किया है। सो लेट्स बिगिन। ये कंपनी 1996 में इनकॉर्पोरेट हुई थी। वीज़ा स्टील लिमिटेड ये हाल फिलहाल मैन्युफैक्चर करती आयरन और स्टील प्रोडक्ट्स। कंपनी आयरन और स्टील प्रोडक्ट्स बनाती है और साथ ही में हाई कार्बन फेरोक्रोम भी बनाती है, मतलब उनके प्रोडक्ट्स वो टाइप वो भी बनाती है। कंपनी का जो मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी है, जो कैप्टिव पावर प्लांट है, वो है कलिंगा नगर इन उड़ीसा। यहाँ पर कंपनी का जो कैप्टिव पावर प्लांट है वो वहाँ पर है, मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी कंपनी की वहाँ पर है उड़ीसा में। मार्केट कैप की बात करेंगे तो 233 करोड़ का इसका मार्केट कैप है। तो ये एक स्मॉल कैप कंपनी है। करंट प्राइस इसकी 20.1, बुक वैल्यू माइनस में है, नेगेटिव में है, तो ये एक बढ़िया बात नहीं है। स्टॉक प्राइस टू अर्निंग नहीं दी हुई है, इट मीन्स कंपनी लॉस में है। कंपनी का आर ओ सी और आर ओ ई नहीं दिया हुआ, आर ओ ई तो चलो दिया हुआ नहीं, दिया हुआ ही नहीं है, मतलब बहुत टाइम से कंपनी लॉस में है कि कंपनी का नेगेटिव में भी रिटर्न ऑन इक्विटी नहीं दिया हुआ है। आर ओ सी भी नेगेटिव, कैपिटल को एफिशिएंटली यूज़ नहीं कर रही है company. Interest coverage ratio negative है माइनस थ्री पॉइंट सिक्सटी टू परसेंट, मतलब कि इंटरेस्ट पे करने की कैपेबिलिटी बढ़िया नहीं, मतलब कि प्रॉफिट ही नहीं अर्न करे तो चलो इंटरेस्ट कहाँ से पे करेगी, तो इंटरेस्ट का तो पॉइंट छोड़ दो। चलो डेट कंपनी के पास काफ़ी ज़्यादा 3485 करोड़, कंपनी का मार्केट कैप है 233, इतनी छोटी कंपनी लेकिन डेट काफ़ी बड़ा है। प्लेज परसेंटेज 100% मतलब कि प्रमोटर के पास जितने भी शेयर्स हैं उन्होंने पूरे के पूरे प्लेज पे रखे हुए हैं, तो फंडामेंटली काफ़ी नेगेटिव है और काफ़ी मतलब वैसी लग रही है कंपनी, बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही है। फाइनेंशियल ट्रेंड अगर हम देखेंगे तो 2018 में कंपनी का रेवेन्यू था 2120 करोड़, मतलब कंपनी पहले भी अच्छा करती थी बट स्टिल कंपनी लॉस में थी, नाइन, नाइन लाख के लॉस में थी। 2019 में 1430 करोड़, मतलब समझ लीजिए 1400 करोड़ कंपनी का रेवेन्यू के होने के बाद भी कंपनी 160 करोड़ के लॉस में थी। 1400 छोड़ो 2000 के कंपनी के रेवेन्यू में होने के बाद भी कंपनी लॉस में थी।
2020 में 690 करोड़ था और उस टाइम कंपनी का लॉस है 190 करोड़। लेकिन 2021 में तो कंपनी ने लॉस के नंबर्स ही बहुत बड़े कर दिए। 990 करोड़ का रेवेन्यू था। चलो काफ 2000 से तो काफ़ी कम है, लेकिन लॉस के नंबर देखिए 1200 1200 करोड़ का कंपनी का लॉस है यहाँ पर। तो कंपनी का लॉस का नंबर काफ़ी बढ़ गया है। कंपनी का रेवेन्यू भी नहीं कर पा रही है, मतलब पहले जितना करती थी कंपनी उतना रेवेन्यू भी नहीं कर पा रही है। तो बहुत ही नेगेटिव है फाइनेंशियल्स। और अभी भी अगर हम देखें तो जून में 244 करोड़ किया है, सितंबर में 260 करोड़ किया है, दिसंबर में 250 करोड़ किया है। तो अगर ओवरऑल भी अगर हम करेंगे तो यहाँ पर कंपनी साढ़े सात सौ करोड़ जितना रेवेन्यू किया है, ठीक है, साढ़े सात सौ। अगर एक महीना मार्च का भी रिजल्ट देख ले तो ज़्यादा से ज़्यादा हज़ार करोड़ हो जाएगा, उससे ज़्यादा नहीं होगा। लॉस का नंबर अगर आप देखेंगे तो थर्टी टू, ट्वेंटी एट और एटीन करोड़, ये कंपनी के लॉस के नंबर है। तो यहाँ पर अगर हम ओवरऑल देखेंगे तो यहाँ पर सौ करोड़ जितना जितना भी लॉस नहीं है, उससे तो कम ही है यहाँ पर। तो कंपनी का लॉस इतना ज़्यादा नहीं है। और यहाँ पर एक हज़ार मतलब बारह सौ करोड़ का लॉस उसलिए आया क्योंकि अदर इनकम जो है वहाँ पर कंपनी जो भी करती है उसमें कंपनी को भारी लॉस हो गया, उस वजह से यहाँ पर वन थाउजेंड फिफ्टी थ्री करोड़ का लॉस है। उसी रीज़न की वजह से कंपनी का जो लॉस है वो इतना बड़ा है। बाकी नॉर्मली कंपनी चालीस करोड़, फोर्टी फाइव करोड़, फिफ्टी फाइव करोड़, फिफ्टी वन करोड़ इतना कंपनी लॉस करती ही है। तो ये रीज़न है कंपनी का कि रेवेन्यू रेवेन्यू के होने के बाद भी कंपनी का जो शेयर प्राइस है वो इतना है और अब रेवेन्यू कंपनी उतना भी नहीं कर पा रही, काफ़ी कम रेवेन्यू कंपनी कर रही है। So that's the only reason कि company loss I mean company का जो शेयर प्राइस वो काफ़ी कम है। प्रमोटर्स 58.88 परसेंट, fifty eight point eighty eight percent, twenty one point ninety five, अभी भी twenty one point ninety five. Domestic investors नहीं है और पब्लिक के पास है nineteen point seventeen, nineteen point seventeen. Public के पास इतना इन्वेस्ट आई मीन इतना है। रिटेलर्स के पास 19.17 परसेंट है और रिटेलर्स के पास इतना ही रहना चाहिए, ज़्यादा इंक्रीज़ मत करना क्योंकि इसमें दिक्कत ये है कि आप फंस जाओगे। अगर आप बीस रुपये पे लेते हो और कल के मतलब कुछ दिनों बाद ये चार पाँच रुपये पे आ गया तो आपके पंद्रह रुपये आप लॉस में आ जाओगे। और पंद्रह रुपये कोई बड़ी बात नहीं एक शेयर पे, लेकिन ये छोटे शेयर है तो आप एक लोगे नहीं, आप लोगे सौ, दो सौ, हज़ार, जिसकी जो कैपेसिटी आप उतना लोगे। आप समझ लीजिए अगर सौ शेयर भी अब अगर आप लेते हो और पंद्रह रुपये ये शेयर नीचे गिरता है तो आप खुद एस्टिमेट कर लीजिए आपका कितना लॉस हो गया है, वो भी इतने छोटे से शेयर में आपका इतना लॉस हो गया। तो मतलब आप यहाँ पर अपना नंबर मत बढ़ाइए, पब्लिक का जो शेयर होल्डिंग है वो नहीं बढ़ना चाहिए, ठीक है। उनके पास है तो उनके पास रहने दीजिए, क्योंकि प्रमोटर के पास भी जो पड़ा है ना 58%, उसमें से 100% उन्होंने प्लेज पे रखा है, ठीक है। तो कल के दिन कुछ भी होता है, अगर ये रीपे नहीं कर पाती प्रमोटर, तो वो सारा शेयर उनके पास रहेगा, इनके पास कुछ भी नहीं रहेगा, ये ज़ीरो हो जाएंगे उस टाइम। तो ये भी हो सकता है। तो आप ध्यान रखिए और ऐसी कंपनी की पहले जांच करिए। हम जैसे कि वीडियो तो बनाते ही छोटी शेयर्स पे, तो आप देखिए पहले उनको, उसके बाद कोई कंपनी पे एंटर करिए। पीयर कॉम्पिटिटर्स, यहाँ पर कोई भी कॉम्पिटिटर्स नहीं दिए हुए हैं इसके, तो हम डायरेक्टली फाइव ईयर चार्ट पे जाएंगे। तो फाइव ईयर हाई है थर्टी पॉइंट टेन, करंटली ट्वेंटी पॉइंट ट्वेंटी पर है। आज के दिन है four point ninety four percent up था, आई मीन वही अपर सर्किट पे था। तो ये शेयर पे ठीक है, अगर आप अच्छे मुनाफे में हो और अगर आपको लगता है आप सेटिस्फेक्शन आपको मिलती, तो आप इस शेयर में से निकल सकते हो। फिर से ये नीचे गिरता है तो आप ले सकते हो, ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव के लिए यूज़ कर सकते हो। लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव के लिए मैं आपको नहीं बोलूँगी कि आप इस शेयर में एंटर करिए। आई होप आपको वीज़ा स्टील के बारे में सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो please like and share and subscribe our channel. Thank you.